Hello guys, welcome to John Academy. This is Shahul John. आज हम पढ़ने वाले हैं सोशल साइंस कोड कोड 213 NIOS के लिए। चैप्टर नाइन है ये क्लास टेंथ के लिए। भारत का भौतिक भूगोल इसका नाम है। प्रीवियस चैप्टर को आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट टॉपिक है दक्कन ट्रैप कैसे बना था। इस चैप्टर में इम्पॉर्टेंट टॉपिक को ही डिस्कस किया गया है। अब हम पढ़ते हैं दक्कन ट्रैप कैसे बना था। दक्कन का पठार, मध्य उच्च भूमि से दक्कन पठार एक भ्रंश से अलग है, यानी कि चट्टानों में एक अस्थिभंग जो चट्टानों के साथ अपेक्षाकृत प्रतिस्थापन है। दक्कन पठार में काली मिट्टी क्षेत्र दक्कन ट्रैप के रूप में जाना जाता है। यह ज्वालामुखी विस्फोट के कारण बना है। किसके कारण बना है? ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण बना है दक्कन ट्रैप। यह मिट्टी कपास और गन्ना की खेती के लिए अच्छी है। ये मिट्टी किसके लिए अच्छी है? कपास के लिए और गन्ने की खेती के लिए। मोटे तौर पर डेक्कन पठार पठार में दो भागों में विभाजित है। ठीक है, तो दो तरीके के पठार हैं दक्कन का पठार, एक तो पश्चिम घाट और दूसरा है पूर्वी घाट। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर्यटकों को क्यों आकर्षित करता है, यानी कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में लोग जाना पसंद क्यों करते हैं, वो उनको अट्रैक्ट क्यों करता है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को कई संग्रहालयों, एम्पोरियम और अन्य दर्शनीय स्थलों के साथ रखा गया है। ठीक है, तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को कौन क्या कहाँ रखा गया है? संग्रहालय, एम्पोरियम और अन्य दर्शनीय स्थलों के साथ रख दिया। समुद्र तट हालांकि पर्यटक पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए प्रमुख कारक बने हुए हैं। जो समुद्र तट है उससे पर्यटक टूरिस्ट जो होते हैं ज़्यादा आकर्षित होते हैं। यहाँ आने वाले कई स्थानों में Port Blair, Cellular Jail, Zonal Anthropological Museum, Phoenix Bay में बर्मी मंदिर, घोलघर मसाला स्टोर और कॉटेज इंडस्ट्रीज एम्पोरियम है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो टूरिस्ट को यानी कि पर्यटक को अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में आने के लिए आकर्षित करती है। यहाँ के समुद्र तटों में द्वीप के दक्षिणी सिरे पर कॉर्बिन कोव बीच, वांडूर और श्रिया टपू शामिल है। यहाँ के समुद्र तटों में कौन से द्वीप है जो उनको आकर्षित करते हैं? वो है दक्षिणी सिरे पर कॉर्बिन कोव बीच, दूसरा वांडूर और श्रिया टपू शामिल है।
और भी चीज़ें हैं जो पर्यटकों को यहाँ आकर्षित करती हैं, वो है स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्कलिंग। यहाँ के कुछ लोकप्रिय एडवेंचर स्पोर्ट है। कौन कौन से हैं? एक तो स्कूबा डाइविंग और दूसरा स्नॉर्कलिंग यहाँ के लोकप्रिय एडवेंचरर है। और कुछ इसमें जो मेन मेन पॉइंट है आपको पता होना चाहिए, जैसे सहायक नदी किसे कहते हैं। सहायक नदी क्या होती है? एक धारा या नदी जो एक बड़ी नदी में बहते हुए जा मिलती है, यानी कि एक नदी, एक धारा जो बह रही है या एक नदी जो बह रही है एक बड़ी नदी में जाकर जब मिल जाती है तब उसको सहायक नदी कहते हैं। जैसे यमुना गंगा में मिलती है, यमुना किसमें मिल जाती है? गंगा में। फिर है डेल्टा। डेल्टा किसे कहते हैं? नदी के निचले हिस्से में मुहाने पर छोटे रेत गाद जमा होने से एक त्रिकोणीय आकार की भूमि विकसित होती है, जैसे गंगा डेल्टा। क्या कह रहे हैं कि नदी के जो निचला हिस्सा जब आता है उसके मुहाने पर छोटे रेत और गाद जमा होने से क्या होता है, त्रिकोणीय आकार की भूमि विकसित होने लग जाती है, जैसे गंगा डेल्टा। एस्चुरी, एस्चुरी किसे कहते हैं? आंशिक रूप से संगलन समुद्री नमकीन पानी नदी के ताजे पानी के साथ मिलता है, जैसे नर्मदा नदी एक एस्चुरी बनाती है। तो आंशिक रूप से संगलन समुद्री नमकीन पानी नदी के ताजे पानी के साथ मिलता है। तो जब एक समुद्र का पानी जो है नदी के ताजे पानी के साथ जब मिल जाता है, क्योंकि आपको पता है समुद्र का पानी कैसा होता है, नमकीन, और नदी का पानी ताज़ा, तो जब ये दोनों मिलते हैं तो उसको एस्चुरी कहते हैं। जैसे कि नर्मदा नदी एक एस्चुरी बनाती है। फिर नेक्स्ट है दोआब किसे कहते हैं? दो नदियों के बीच जुड़े जलोढ़ भूमि। तो दो नदियों के बीच जो जुड़ी हुई जलोढ़ भूमि होती है उसे दोआब कहते हैं, जैसे पंजाब में दोआब क्षेत्र है। फिर आता है क्वेश्चन खादर किसे कहते हैं? ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि खादर और बांगर में अंतर कीजिए। खादर किसे कहते हैं? लगभग प्रत्येक वर्ष नदियों का बाढ़ क्षेत्र, हर साल नदियों के कारण जो बाढ़ क्षेत्र बन जाता है उसको खादर कहते हैं। फिर है बांगर, नदियों के बाढ़ क्षेत्र में उच्च भूमि, नदियों के जो बाढ़ क्षेत्र में जो ऊँची जगह होती है, उच्च भूमि होती है, उसे बांगर कहा जाता है।
फिर है अक्षांश किसे कहते हैं? अक्षांश वह कोणीय दूरी है जो पृथ्वी की सतह पर किसी स्थान के भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण होती है। तो अक्षांश क्या है? वह कोणीय दूरी जो पृथ्वी की सतह पर किसी स्थान के भूमध्य रेखा से, पृथ्वी की सतह के भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण होती है, यानी कि उत्तर से दक्षिण की ओर जब जाती है उसे अक्षांश कहते हैं। और देशांतर किसे कहते हैं? देशांतर पृथ्वी की सतह पर किसी स्थान पर कोणीय दूरी जो ग्रीनविच के प्रधान माध्य से पूर्वी या पश्चिम मापी जाती है। तो जो पूर्व से पश्चिम जाएगी वो तो देशांतर है, जो उत्तर से दक्षिण जाएगी वो अक्षांश है। आपको याद रखना है और आप अपनी बुक में भी देख सकते हैं इसके पिक्चर को, इससे और अच्छे से समझ सकते हैं कि उत्तर से दक्षिण जब जाता है तो अक्षांश बनाता है और पूर्व से पश्चिम जब जाता है तब देशांतर बनाता है। फिर आता है कोणीय दूरी। केंद्र से बिंदुओं के बीच की दूरी को कोणीय दूरी कहा जाता है। जब एक सर्कल होता है उसके बीच से बीच की दूरी को कोणीय दूरी कहा जाता है। उस केंद्र से बिंदुओं के बीच की दूरी को केंद्रीय दूरी कहा जाता है।